नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों क्यों लोग आप से जलते हैं कुछ तो खाश होगा आप में तभी तो लोग आप से जलते हैं जे दोस्तों आज के यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा ख चेरल रही है दोसों आप diferentes ज्यादा अच्छा कमाने लगे कुछ अच्य कार्व इन् Vet Tis वह with you in the certificate वह आपके दिश्व करने लगे अच्छा करने लगे उनसे हर छेस्व हमी आपकी अलग करने लगें तो दोस्व उनकी नजरों में आप जबे खटकने लगते हैं कि दोसों हुए आपके पेशे आपके रुत्वे को देखकर बरदास नहीं कर पाते हैं जिये दोसों और आपको उपर बढ़ने में आपके अंदर की अच्छाई का शबसे बड़ा हाथ हैं वही आपको शबल बना रही है जिसके कारण दोस्तों बहुत ही आप आगे तक निकल रहे हैं जिये दोसों आपको बता दे बुरी नजर वाले आपको नीचे करने की कोशिश में लगे हुए हैं जिये दोसों आपको उनसे कोई लेना देना नहीं है लेकिन दोस्वों लोगों को आप से लेना देना है आपको वो चैन से जीने ने देंगी कि दोस्वों आपकी शफलता उनके दिल दिमाग पर उनके आँकों में खटक रही है दोस्तों आपको बिता दें कि कुछ लोग इतने पागल हो जाते हैं कि आपको बरबात करने की वह कश्मे तक खा लेते हैं जे दोस्तों हम खुश रहे या ना रहे लेकिन हम आपको खुश रहने नहीं देंगे इसी कश्मे तक खा लेते हैं दोस्तों हमारी भगवान शिर्विनती है कि आपको इसे लोगों से बचाए, जो दोसों आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरे क्यों लोग आप से जलते हैं, तो दोस्तों वीडियो को अंच तक दिखेगा, वीडियो के अंत में एक बहुत अच्य उपा है, जिने अगर आपने उनमें उतार लेंगे तो दोस्तों जो लोग आप से जलते हैं वे आपकी जूनकाल से वाकर ही दूर हो जाएंगे और आप उन्हें मुक्ति पाएंगे जे दोसों तो वीडियो बहुत ज़्यदा महत्पन होंगी आप इन्हें अंत तक दिखीगा तो चली दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप लोग के करम भाव और शौमी भाव का जो भगवान है श्री शनिदेव हैं जे दोस्तों और इस लिए इस राशी के शबसे लग्की दिन शनिवार और मंगलवार रहते हैं जे दोस्तों आपको बता दें कि इस दिन और आप कोई भी काम शुरू करेंगे तो दोस्तों वह कारे आपके लिए बहुत अच्छा शावित होगा यूँ के दो दोस्तों कि एश में किया गया कार आपके लिए हमेशा शबल सकते होंगे तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिलकुल भी पशन नहीं आता जिया दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इश का एक एक रीजन यह भी है कि जब भी आप बहुत खुश होते हैं और दोस्तों से अपनी खुशी जाहिर करते हैं तो दोस्तों कुछ ना कुछ इसा संकट आपके उपर जरूर आता है जिससे आपकी खुशी दुख में बदल जाती है इसलिए दोस्तों आप लोग जो है जादा और आपको एशी लग्या भी पशंद है जो की creative field में होती है और दोस्तों जिन में ज़्यादा attitude भी नहीं होती है दोस्तों आप लोग दिल के इतने अच्छे होते हैं कि आप लोग दोस्तों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथे दोस्तों आपको बता दे कि आपके उपर कितना भी कुंछunya है और एक आपके उपर्पी को बहुत ज्छेशर ह करते हैं और चुप-चाप आपके ले बेठ कर अपना आश्युबाहते हैं धुन्सों आप हमें कमेंट करके बताईएगा कि दोस्तों यह जो बात coup आपको बता रहे हैं किया ऊजर रही है या फिर नहीं दोस्तों कमेंट करके यह आप अपना ने्चर जरूर बताईएगा और दोस्तों इसके शादिम आपको बतादें कि बहुत बार आपके शादेशा हुआ है आपको अपने ही लोग बहुत ज़्ह दुख पहूंचाते हैं जिया दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीमी लोग ही जो है वो ज़्हादातर कष्ट देते हैं, दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा, कि बाहर की लोगों से तो आप निकटने पड़ लेंगे बाहर की लोग, अगर आप से आपको चोट पहुंचाए तो दोस्तों का श्रमना आपको कर लेते हैं लेकिन दोस्तों दुख तो आपको तब होता है जब आपके अपने ही करीबी लोग आपको दुख पहुँचाते हैं आपके शाथ बुरा वैवार करते हैं आपके शाथ ऐसा अक्षर देखा गया है आपका बहुत बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमान को अपने ही लोगो उने बहुत बार ठेच पहुंचाई है लेकिन दोस्तों आज हमापशी एक शवाल कर रहे हैं जो आपके शाहत हो रहा है आकिर आपके शाहत होता ही रहेगा अगर हां तो दोस्तों कब तक होता रहेगा आखिर कब तक यह जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाते रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा ज्यादोसों आखिर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियोन में अभी तक आपको अश्रपलता नहीं मिल पाई है जिसके आप आपको कारी कर रहे जिसके लिए आप जी रहे हैं सर्थू आपको हर चीज में शंगर्ष का स्वामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष वापको बहुत आपको किछिर यह चीज नहीं मिली है दोस्तों आपने बहुत ही मेहनत करके खुद की दिनरात एक करके जाग जाग कर आपने जो भी شपलताइए हैं उन्हें हाशिल किये है लेकिन दोस्तों फिर भी यह دुनिया आपकी शपलता क्या मिल साती है कि यह दुनिया आप से जनने लगती है आपको नीचे गिराने की कोशिज करने लगती है पिछले कुछ शालों से आपकी आर्थी सिती में भी भरी गिरा उटाई है जिए दोस्तों आपको बता दी कि आपका जिवन मानो पूरी तरह शेह बिखर गया है दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा कि लोगों में लोगों ने मन शे कभी भी आपको नहीं पूछा आपको मन समान नहीं किया उपर शेह आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शेह यही लोग आपके उपर क्या करते हैं यह तो आपको खुद पता ही हो यह Então आप भी इनके बारे में यह अच्छी तरीके से जानती हैं विन Matthasdoes यह लोग अंधर शे आप शेनमि करते हैं और तो सुन इसका यह कारण होशगता है कि आप लोग जो होते हैं वो बहुत ही शाफ दिल के होते हैं ज्यां दोस्तों आप लोगों की जो भी बात होती है वो बिल्कुल ही शाफ शाफ मुझ पर होती है लेकि दोस्तों आप अपने दिल में कोई भी पाप नहीं छुपाते हैं जो दोस्तों अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वयवार के चलते लोग आपको अंदर ही अंदर पशन नहीं करते दोस्तों मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप ये आदत को बिलकुल भी ना बदलें दूसरे लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोस्तों आप उपनी आदत बिलकुल ना बदलें क्यों दोस्तों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अल कमेंट में बताईएगा क्या मैं गलत भीलाओं हुं। आप दोस्वों इन शवी का जबा मिलेगा नहीं। दोस्वों आप बिल्कुल भी निराश्ना हो। दिल छोटा ना करें आपको बता दें कि आपकी लिए जू आने वाला शमय होगा दोस्वों, गर्हों की गोचर की सत्य के शाद, बहुत यह अच्छा रहने वाले हैं, और आने की बाले शमय में आप का भी जयोंन पावश्व बदलेगा, और आना के लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाले है, जिस दोस्वों, आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है यह दोस्तों हम आपको बता दे कि बगवान शुन्देव का अश्रबाद अब आने वाले शुवे में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात यह भी है दोस्तों ने आप जरूर ध्यान सुनिएगा कि बगवान शुन्देव नियाय की देवता है जो लोग अनियाय करते हैं बगवान शुन्देव उन्हें कतई जहर वाले शाजाएं देती है जिनोंने भी आपके इशात गलत किया है जिन्होंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिरोंने भी आपको ठेस पहुंचाई है दोसों उनका हिशाब भगवान शर्डेव अविश करेंगे आपको इस अफिर इतना करना है कि आपको एशाल लोगों से दूरी बना कर रखने है जिहां दोसों, इस बात को आप जरूर ठान लें, कि आपको इसे लोगों से बात बिलकुल भी नहीं करनी है, होश के, तो आप इन शे अपना रिष्टा ही तोड़ दें, जिहां दोसों, लेकिन अगर कोई इसे बात है, कि आप इसे रिष्टा नहीं तोड़ सकते हैं, आपकी बहुत करीबी विलोग हैं यानि कि आपका भाई है आपका बहन है ज़ैसे कोई बी व्यक्ती ही क्यों ना हो दोस्तों आपके पत्नी अगर आप शेट दूर नहीं जा रहे हैं तो दोस्तों आप इतना तो कर ही शक्ते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें जा दोस्तों जितनी भी होश कि कम से कम बात करें क्योंकि दोस्तों जाहिर शी बात है कि आप में भी अब बहुत कुछ शेहन कर लिया है और दोस्तों शेहन करने की भी होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोस्तों आपको बता दें कि जब ऐसे लोग आप से तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्दर नहीं शमझते हैं आपके फिलिंग्स को ठेस पहुंचाते हैं यह के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस कोई भी आफशकता नहीं है तो दोस्तों जब आपके शाथ गलप तो दोस्तों मानलिजिए शीवन की स्षीख है mbraakी दोस्तों बगवान शर्देव आपके शाथ है और आपका कल्यान करने के लिए आपके सब्दाई में शवर्श दिन आयन के लिए बगवान शुर्देप आपके कारियों में आपके शाथ रहते हैं। जैसे दोस्तों बिलकुल याप सचे मुλशु से जिस परकार बगभान शुर्देप को याद करते हैं। दोसनों इसी परकार आप उन्हे हमेशा याद कीजिएगा तो दोसनों यह आपके करम भाव और लाव भाव के श्वामे हैं तो दोसनों यह आपके जुनकाल में Хमेशा शुबरकार ही आपको देने वाले होगी दोसनों अंत में आप शिबस यही निवेदन है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बेल आइकन को पेश करकी और परस्लेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुंचेंगी